नमस्कार दोस्तों आज हम आपके लेके आए हैं WPC का डोर फ्रेम ये एक सेंपल मोडल बनाया है मींस की इस तरीके से WPC की खड़कियां बनती हैं ये देखिए इसमें पीछे इस तरह से याई दिया ये बनाया जाएगा इसमें आप ग्लास जाली कुछ भी लगा सकते हैं WPC का मटेरियल है तो दीमक पानी गुन की जीवनवर की इसकी वारेंटी रहती है सबसे बड़ी बात ही है कि ये पल्ले आपको बहुत सस्ते भी पढ़ेंगे खिड़की के और इसमें पेंट पॉलिश आप जो कराएंगे वह काफी कम लगेगा जैसे आप लखडी का पल्ला क देते हैं तो लगवग लगवग ये आपको खिड़की का पल्ला पूरा बनवाने के बाद 600 रुपे का करीब पड़ेगा तो आप जो अपना साइज देंगे तो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक तो रवलूपीसी मटेरियल है इसका कि दीमक पानी गुन का जीवन बर का वरंटी रहता है दूसरा यह पल्ले आपके फिनिशिंग में भी काफी कमाती है और दूरेबल भी ज्यादा है और सस्ते भी आपको काफी पड़ते हैं तो यह विंडो का खिड़की का पल्ले के आप अलग-लग साइज में इसको बनवा सकते हैं जो भी आप आपको से साइज लिया जाएगा और सबसे आपको एस्टिमिट भी दिये जाएगा बट डूरेबिल्टी और फिनिशिंग एंड खूबसूरती यह तीनों चीज और स्फिर रेट यह सारी चीज है इस डव्लूपीसी के खिड़की के पल्ले आपको मिलेंगे सबसे बढ़ी से भी अपने यहां बनवा सकते हैं आपको कुछ नहीं करना है कार्पेंटर इसको सेम जैसे लकड़ी के खिड़की के पल्ले बनाता है सेम वैसे पल्ले इसकी भी बन जाएंगे तो आप इससे आपको ट्रांस्पोर्ट चार्ज भी कम लगेगा और आपने अनुसार वहां ब सेक्टर है विंडो के पल्ले के लिए जो कि काफी आजकल देखा गया है कि दर्वाजे तो देते ही हैं हम लोग दर्वाजे के साथ खिड़की के पल्लों के भी काफी डिमांड रहती है उसके लिए अलग लग जाना पड़ता है अब आपको कहीं जाने की जूरुवत नहीं ह दोर्स के लिए आपको पताए है हमारा यूवी डोर जो समय इंडिया में काफी फिमस होता जा रहा है वह तो आपने सका सीरिस देखा होगा नहीं देखा होगा तो आप उसको भी हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं यूवी डोर के नाम से गूगल पर सर्च कर सकत हैं सबसे लीडिंग डोर है इंडिया का काफी अच्छा डोर है चली डोर की बाद तो मैं आपको नहीं बढ़काना चाहूंगा वह आप देखी लेंगे बाकि यह खिड़की के पल्ले के लिए आप कॉंटक कर सकते हैं तो जी नमस्कार धन्यबाद